Good morning. Today is 12 January 2017 and we are going to discuss the articles of The Hindu. देखिए, Discussion से पहले एक, एक छोटा सा इशू है। यहाँ पे देखिए, ये एक यूट्यूब का चैनल था स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज। आप में से कई लोग इसके सब्सक्राइबर भी होंगे। कल यूट्यूब ने इस चैनल को सस्पेंड कर दिया। 65,000 सब्सक्राइबर थे इस चैनल के। तो देखिए, यूट्यूब अब काफ़ी सख्त है अपनी पॉलिसीज़ को लेकर। कुछ छोटा-छोटा इशू अगर ऐसा आ जाए जो ध्यान में ना रह सके, वैसे तो देखिए हम सब कुछ ध्यान में रख के ही अपनी वीडियो बनाते हैं, फिर भी कल को ऐसी सिचुएशन अपने साथ भी आ सकती है। तो अब जैसे इस चैनल के सब्सक्राइबर हैं वो परेशान हैं कि कैसे जो आगे की Discussion जारी रख सकें। तो मेरा आपसे एक अनुरोध है कि कल को अपना भी चैनल अगर सस्पेंड होता है अचानक से, तो हम दोबारा से किसी नए प्लेटफॉर्म पे जुड़ सके बिना किसी Discussion गवाए। यानी देखिए, अगर सुबह हमारा चैनल अगर सस्पेंड हुआ तो उसी टाइम दोपहर को हम अपनी जो Discussion है जारी रख सकें। इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए आप या तो देखिए जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स नीचे दिया है वीडियो के नीचे, या तो जो OnlyIAS website है इस पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, या फिर फेसबुक का जो पेज है इस पर लाइक कर लीजिएगा। इसका फ़ायदा ये होगा कि आप मुझे ढूंढ सकेंगे। अगर हमारा चैनल सस्पेंड भी होता है तो हम Discussion ख़राब नहीं करेंगे, जो हमने ये सब कुछ स्टार्ट किया है उसे ख़त्म करके ही दम लेंगे। मेरा कहने का मतलब यही है, it's not over until we complete it. So let's start the Discussion. तो देखिए, पहला जो आर्टिकल है अ, पंजाब से रिलेटेड है। पंजाब इलेक्शन में अरविंद केजरीवाल की दावेदारी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है बिल्कुल भी। ये ओबामा की जो फेयरवेल स्पीच है उससे रिलेटेड है, थोड़ा बहुत हम इससे डिस्कस करेंगे। डिस्कस तो सारा ही करेंगे, लेकिन एग्जाम के लिए कम यूज है इसका। मेन आर्टिकल है, आधा पॉलिटिक्स वाला है, आधा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसे हम डिस्कस करेंगे। चंपारण का आर्टिकल डिस्कस करेंगे, ये आपकी हिस्ट्री के लिए भी सहायक होगा। ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी अच्छा ये आर्टिकल है, ये हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। अच्छे से तो देखिए सारे ही डिस्कस करेंगे, खैर इंपॉर्टेंस बता रहा हूँ कौन किन किन की ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। ये देखिए, ये आर्टिकल डिमोनेटाइजेशन से है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। एक आर्टिकल हम आज डिस्कस करेंगे मिंट का, और लास्ट में एथिक्स का भी थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे कुछ। So let's start. देखिए, <clears throat> Obama ने अपनी फेयरवेल स्पीच दी। आपको पता होगा कि 20 January को ट्रंप अपना ऑफिस ज्वाइन करने जा रहे हैं। तो ओबामा की अपनी स्पीच में क्या किया, उन्होंने अपनी गवर्नमेंट की अचीवमेंट्स हैं उनको हाईलाइट किया और अपने जो यूएस के सिटीजन्स हैं उनको वार्न भी किया कि जिस, जिस प्रकार से देखिए इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ बढ़ती ही जा रही हैं, वो कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी के लिए एक तरह से खतरा साबित हो सकती है यूएस डेमोक्रेसी के लिए। और उन्होंने रेशियल डिविजन्स यानी जो ब्लैक्स और वाइट्स के बीच का जो गैप बढ़ता जा रहा है उस बात पर भी हाईलाइट किया। देखिए, वैसे तो ओबामा की जो अप्रूवल रेटिंग्स है काफ़ी अच्छी हैं इस रिसेंट हिस्ट्री में, पिछले काफ़ी प्रेसिडेंट्स में से ओबामा ने अच्छा काम किया है। और उन्होंने <clears throat> American से अनुरोध किया कि आप भी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस में, यानी प्रजातंत्र के जो इंस्टीट्यूशंस हैं इनमें अपना जो विश्वास है वो जताए रखें।
और जो मनी का प्रभाव, पैसों का जो प्रभाव है राजनीति के अंदर वो कम होना चाहिए, इस तरह की बात इन्होंने कही। और फिर उन्होंने कहा कि कांग्रेसनल डिसफंक्शनल, जैसे देखिए हमारे लोकसभा और राज्यसभा के बीच में गतिरोध उत्पन्न हो जाता है और कोई बिल पास नहीं किया जा सकता, वैसे ही वहाँ पे प्रेसिडेंट और सीनेट के बीच में कई बार गतिरोध पैदा हो जाता है और सीनेट अलाउ नहीं करती प्रेसिडेंट को कोई बिल पास करने से। उसी बात पर यह कहते हैं कि कांग्रेसनल जो डिसफंक्शनल है वो नहीं होना चाहिए। ओबामा जानते हैं देखिए किस प्रकार से पोलराइजेशन बढ़ रहा है अमेरिका के अंदर, और यही एक पोलराइजेशन जिसको कहते हैं ध्रुवीयकरण, यही एक ध्रुवीयकरण था, वो जिम्मेदार था जिससे ट्रंप जीत कर आए, ट्रंप सत्ता में आए। वैसे तो उनकी देखिए जो लिगेसी है काफ़ी इंप्रेसिव रही है, फॉरेन पॉलिसी भी उनकी काफ़ी ठीक ठाक ही रही है। जब वो सत्ता में आए थे तो एक तरह से इकोनॉमिक रिसेशन था वहाँ पर, लेकिन उन्होंने इस तरह के कानून बनाए जिसमें अमेरिका की जो एंटरप्राइजेज हैं वो काफ़ी ऊपर उठ के आई। और जब वो चुन के, जब वो इलेक्ट हुए थे तो अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी ज़्यादा थी। अब जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो 10 ईयर के सबसे न्यूनतम स्तर पर है। और ईरान का देखिए न्यूक्लियर एग्रीमेंट जो फॉरेन पॉलिसी यहाँ इन्होंने सफलता हासिल करी। क्यूबा के साथ उन्होंने रिलेशन पहले जो बिल्कुल ख़राब थे उनको थोड़ा लाइन पर लाए। ओसामा बिन लादेन की you can say that terrorist था और उनको मरवाया इन्होंने। और उसके बारे में देखिए कहते हैं, आर्टिकल कहता है कि जो रशिया और चाइना के साथ रिलेशन सुधारने में ये नाकाम रहे। और एक तरह से डोमेस्टिकली इन पर यह भी आरोप लगता है कि इन्होंने सॉफ्ट अप्रोच अपनाई इनको हैंडल करने में और रिलेशंस हैंडल करने में रशिया के साथ और चाइना के साथ में। कहने का मतलब ये है, देखिए देखिए जो ओबामा थे एक तरह से कंफर्टेबल थे सोशल मीडिया में भी और पॉपुलर कल्चर में भी, और इसके साथ साथ वो सेंसिटिव भी थे, यानी जो विक्टिम्स था। देखिए वहाँ पे जो गन है, गन कंट्रोल नहीं है यूएस में। हमारे इंडिया में तो कोई भी आदमी है जैसे वो गन नहीं खरीद सकता, उसको प्रॉपर लाइसेंस बनवाना पड़ता है डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ से। और लेकिन यूएस में खुलेआम गन मिलती है, किसी प्रकार के लाइसेंस की आवश्यकता है नहीं। कोई मतलब बड़े जो हथियार हैं ए के फोर्टी सेवन वो भी ये खरीद सकते हैं, जैसे ग्रोसरी में चीनी खरीद रहे हो वैसे ही वहाँ पे गन खरीदते हैं। इससे होता क्या, काफ़ी इंसिडेंट्स बहुत होते हैं, जैसे कल परसों हुआ था एक पांच लोगों की हत्या कर दी गई थी एक शूटर ने, तो इस प्रकार की चीज़ें इंसिडेंट्स वहाँ पे बहुत होते हैं। तो इनका एक तरह से सिंपथी रही उनके साथ में, और रेशियल हेटरेड के खिलाफ में भी वो बोले। तो छोटा सा था कहीं ओबामा के बारे में कहीं ऐसे वगैरह में यूज़ करना हो तो। अब है अगला इलेक्शन कमीशन, यानी इलेक्शन हो रहे हैं उसके बारे में आर्टिकल है। तो सबसे पहले तो हम ये यूटिलिटी डिस्कस करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है। दो क्वेश्चन इसमें बन सकते हैं। दो क्वेश्चन देखिए, पहला तो ये देखिए, अगर स्टेट इलेक्शंस को रेफरेंडम कहा जाता है जनरल इलेक्शंस के लिए, तो ये शो करता है, यह इस बात को शो करता है कि जो हमारे वोटर्स हैं वो कॉम्पिटेंट नहीं है यह डिसाइड करने में कि कौन सी गवर्नमेंट को रूल करना चाहिए स्टेट्स के अंदर। इस बात पर आपको टिप्पणी करनी है, कमेंट करना है इस बात पर।
The next thing is civil society का रोल होना क्या चाहिए इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स के अंदर में, एक्सप्लेन विद एग्जाम्पल्स, उदाहरण के साथ समझाइए। अब देखिए whether elections are referendum for demonetisation. अब पाँच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, आपको पता है, और एक तरह से कई जो सेक्शंस है वो ये कह रहे हैं कि अगर इन पाँच चुनावों में बीजेपी जीतती है तो इसका मतलब साफ-साफ यह है कि जो प्रधानमंत्री ने डिमोनेटाइजेशन यानी नोटबंदी चलाया था वो सफल रहा। अगर बीजेपी हारती है तो इसका मतलब यह है कि बीजेपी की यह पॉलिसी सफल नहीं थी। कहने का मतलब यह है कि इन पाँच राज्यों के इलेक्शंस को नोटबंदी के रेफरेंडम के तौर पे लिया जा रहा है और इसी से, इसी का क्रिटिसिज्म करते हैं ये राइटर। काफ़ी, काफ़ी अच्छा ये लिखते हैं नीरा चंडोक। ये कहते हैं कि देखिए इलेक्ट्रल आउटकम है वो कॉन्फिडेंस शो करता है, और उसके बाद में वो सेम बात कि जो कि जो है क्या इलेक्शन रिजल्ट्स है वो डिमोनेटाइजेशन का रेफरेंडम शो करेगा या नहीं करेगा। फिर ये कहते हैं देखिए रेफरेंडम एक अच्छा तरीका है किस लिए, ओपिनियंस बनाने के लिए, यानी अगर आपको किसी जनता की ओपिनियन जानी है, जाननी है तो उसको जानने के लिए रेफरेंडम एक अच्छा रेडी और कन्वीनियंट मेथड है, आसान मेथड ये है। और इसके बाद में रेफरेंडम के बाद में ऐसा होता है कि जैसे कि जो डिबेट थी वो ख़त्म ही हो गई, लेकिन इलेक्शन अलग हैं। ये कहती हैं देखिए रेफरेंडम तो सिर्फ पब्लिक ओपिनियन जानने का एक तरीका था, आसान मेथड था, लेकिन इलेक्शन अलग है। इलेक्शन एक तरह का सिविल एंगेजमेंट का टूल है। इससे क्या होता है, जो लोग हैं आपस में एंगेज करते हैं और यह डिसाइड करते हैं कि कौन से ऐसे लोग हैं जो जिनको डिसीजन लेना है हमारी तरफ से। तो इलेक्शन से एक तरह का मेथड है सिविल एंगेजमेंट के लिए। उसके बाद में कहते हैं कि देखिए स्टेट असेंबली इलेक्शंस को सिर्फ रेफरेंडम पर रिड्यूस करना इस बात के लिए कि प्राइम मिनिस्टर में उनका कॉन्फिडेंस है क्या नहीं, इस बात पे ये डिस्कम्फर्ट शो करती हैं। मोरओवर जो रेफरेंडम है वो अब देखिए, अब जो डिमोनेटाइजेशन था, डिमोनेटाइजेशन तो हो ही ना गया ना, अब दो महीने डिमोनेटाइजेशन को हो गए, जब तक इसका रिजल्ट आएगा तीन चार महीने हो जाएँगे। तो रेफरेंडम तो उसके लिए होता है जो पॉलिसी आगे आने वाली हो, जनता से यह पूछा जाता है कि आप इसके हक में हो या नहीं। तो डिमोनेटाइजेशन का क्या रेफरेंडम होगा, डिमोनेटाइजेशन तो ऑलरेडी इंप्लीमेंट किया ही जा चुका है, तो फिर ये तो खामखाम की बात है। ऊपर से जैसे एग्जाम्पल भी देती हैं, जैसे यूके एग्जिट हुआ यूरोपियन यूनियन से, तो यूके में पहले रेफरेंडम हुआ ना कि आप बताइए, जनता से उन्होंने पूछा क्या हमें यूरोपियन यूनियन से अलग होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, उन्होंने कहा हमें अलग होना चाहिए, वो अब अलग हो रहे हैं। लेकिन इंडिया में ऐसा थोड़ी है, अगर मोदी पहले पूछते डिमोनेटाइजेशन से पहले वो बात अलग है, नहीं पूछा जा सकता, प्रैक्टिकल नहीं था क्योंकि सीक्रेसी वो सारे इश्यूज। लेकिन कहने का मतलब ये है रेफरेंडम तो उस चीज़ के लिए होता है जो आगे होने वाली हो, और नोटबंदी तो हो चुकी है। फिर कहते हैं कि देखिए अगर हार भी गया, अगर बीजेपी इलेक्शन हार भी गई तो डिमोनेटाइजेशन को वापस थोड़े ना लिया जाएगा, और ऊपर से बीजेपी जो है वो रिजाइन भी नहीं करेगी जैसा ब्रिटेन में हुआ था। और इम्पैक्ट हुआ क्या डिमोनेटाइजेशन पे इस पूरी इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स में? ये कहते हैं देखिए सिटीजन जो है इससे क्या होता है, एक रीजन और इन्फॉर्म्ड डिसीजंस पे पहुंचते हैं इलेक्शन के थ्रू। और दूसरा है जो इकोनॉमिस्ट ये कहते हैं इम्पैक्ट ऑफ डिमोनेटाइजेशन, ये कहते हैं कि जो इकोनॉमिस्ट है उन्होंने ये कहा है कि जो नोटबंदी का प्रभाव है, क्या इसका फ़ायदा या नुकसान रहा, ये तो सिर्फ एक या दो साल के बाद में पता लगाया जा सकता है। और फिर ये कहते हैं कि वही सेम बात कि ये तो पॉलिटिकल इनकम्पिटेंस शो करता है वोटर्स की, अगर रेफरेंडम कहते हैं हम स्टेट इलेक्शंस को, इसका मतलब तो यह हुआ ना स्टेट इलेक्शंस का कोई रोल ही नहीं है, ये, ये तो सिर्फ जनरल इलेक्शंस के लिए इसे यूज़ किया जा सकता है स्टेट इलेक्शंस को। स्टेट इलेक्शंस में भी तो सरकार चुनी जाती है, वो जनता के लिए काम करती है, तो एक तरह से ये फेडरलिज्म के खिलाफ है ये बात। इसका मतलब ये हुआ कि जनरल इलेक्शंस है वो ही सर्वोपरि है और स्टेट इलेक्शंस का कोई इतनी इंपॉर्टेंस है ही नहीं। रेफरेंडम, रेफरेंडम में तो सिर्फ देखिए दो ही चीज़ें पूछी जाती है, या तो येस या नो। जैसे ब्रिटेन में पूछा, या तो आप यूरोपियन यूनियन से अलग होंगे या नहीं होंगे। इलेक्शंस तो एक तरह से डिसाइसिव मूवमेंट होती है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है इसमें। सिविक एंगेजमेंट होती है किन किन के बीच में, स्ट्रक्चर्स के बीच में, इंस्टीट्यूशंस के बीच में, और जो लोग पावर होल्ड कर रहे हैं उनके बीच में। और जनता ये सब देखती है और अपना डिसीजन लेती है कि किनको उन, उन्होंने चुनना है जो उनके पक्ष में और जो उनके फेवर में डिसीजन ले सकें। तो और ज-, अ, वोटर जो है वो इलेक्शन में ये भी डिसाइड करते हैं कि क्या जो गवर्नमेंट थे उसने उसकी कंडीशंस में जो पहले की गवर्नमेंट थे उन्होंने उस, उसकी सिचुएशन में सुधार किया या नहीं किया, या फिर वो एक तरह से अल्टरनेटिव अब चाहते हैं और वो उन लोगों को चुनना चाहते हैं जो उनके लाइवलीहुड और वो सब चीज़ों को इफेक्ट करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इलेक्शंस का रोल है, जबकि रेफरेंडम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। रोल क्या है सिविल सोसाइटी का? देखिए सिविल सोसाइटी काफ़ी इंपॉर्टेंट है इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में, और सिविल सोसाइटी एक तरह से हमें प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है और, और सिटीजन्स को इनेबल करती है जिससे कि वो पब्लिकली डिबेट कर सकें, और जो पावर हैं यानी शक्तियां जो यूज करते हैं सेंटर्स, पॉलिटिकल लीडर्स या फिर इंस्टीट्यूशंस, उनकी लिमिट जान सकें। जैसे अब जनता, देखिए आप ट्रेन में जाते हैं, ट्रेन में जाते हैं तो लोग डिस्कस करते हैं कि सरकार ये नहीं कर सकती, आरटीआई से हम निकलवा लेंगे, तो ये सब सिविल सोसाइटी तो है। जब चार आदमी आकर इकट्ठे होकर अपने इंटरेस्ट की बात करें वो सिविल सोसाइटी है। तो लिमिट, जो पावर की लिमिट्स हैं वो पता लगती हैं सिविल सोसाइटी से हमें। और उसके बाद में है कि देखिए डेमोक्रेसी के लिए इससे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव और कुछ नहीं होगा जब डिसीजन लिए जा जाए अनइन्फॉर्म्ड, यानी सिर्फ देखिए तब तो देखिए क्या होगा, कहने का मतलब समझने की कोशिश कीजिएगा, डेमोक्रेसी में वोटर्स का जागरूक होना बहुत ज़रूरी है। और वो जागरूकता आस, आती कैसे है? वो जागरूकता आती है सिविल सोसाइटी से। सिविल सोसाइटी से जनता को पता लगता है क्या हमारे हित में है, क्या हमारे हित में नहीं है। वो बात अलग है कि ये हमेशा सब्जेक्टिव रहता है, लेकिन देखिए अगर सिटीजन्स को पता ही नहीं होगा कि क्या हमारे लिए सही है क्या गलत है, फिर तो क्या होगा, पॉलिटिकल लीडर्स होंगे, पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ पॉपुलिस्ट अप्रोच अपनाएंगी। अब एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, अब इलेक्शन होते हैं तो मान लीजिए कोई भी गवर्नमेंट, मान लीजिए आप गवर्नमेंट मान लीजिए, जैसे आप आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में कहा कि हम फ्री वाटर देंगे, हम फ्री बिजली देंगे, तो एक तरह से ये पॉपुलिस्ट अप्रोच हुई ना। तो इसका मतलब क्या, देखिए समझदार आदमी को तो क्या लगता है, समझदार जिसको पता नहीं है पॉलिसीज का वो तो क्या सोचेगा कि हाँ ये गवर्नमेंट अच्छी है, फ्री वाटर फ्री बिजली प्रोवाइड कर रही है। लेकिन जो पढ़ा लिखा आदमी है, जैसे हम यूपीएससी एस्पायरेंट्स हैं, हम तो इस बात को समझते हैं ना, फ्री वाटर या फिर फ्री बिजली दी जा रही है तो वो कम से कम बाद में टैक्स से ही निकालेगी गवर्नमेंट, क्रॉस सब्सिडाइजेशन करेगी, यहाँ का पैसा वहाँ करेगी, आखिरकार पैसा तो जनता का ही है ना। तो ये बात है, कहने का मतलब ये सिविल सोसाइटी एक तरह से जागरूकता प्रोवाइड करती है हमें। अगर ये जागरूकता ना हो तो ये सिर्फ जो लीडर्स हैं, ये पार्टीज है, सिर्फ पॉपुलिस्ट अप्रोच अपनाएंगी इलेक्शन मैनिफेस्टो में कि हम आपको फ्री बिजली देंगे, फ्री ग्राइंडर मिक्सर देंगे, और जनता बहकावे में आ भी जाएगी अगर नॉलेज नहीं होगी तो। आगे आता है देखिए non partisan and non history. Media का भी एक बहुत बड़ा रोल है, मीडिया भी हमारी सिविल सोसाइटी के अंदर ही आती है और <coughs> सिविल सोसाइटी सोशल ऑडिट करती है, रिपोर्ट कार्ड्स तैयार करती है और काफ़ी कुछ करती है, वॉच भी करती है गवर्नमेंट क्या गलतियां कर रही है, क्या इसको करना चाहिए, कौन सा अपने वादे से मुकर रही है। <coughs> आइडेंटिफिकेशन क्रूशियल इश्यूज को, पॉलिसीज का एनालिसिस भी करती है, मॉनिटरिंग करती है और सिविल सोसाइटी काफ़ी कुछ करती है। और देखिए सिविल सोसाइटी सबसे जो लास्ट में इंपॉर्टेंट बात है जिस पे ये क्वेश्चन भी निर्धारित है। <clears throat> देखिए जब हम वोट देने जाते हैं, जो हमारे मन में चल रहा होता है, यानी हमने जो राय डेवलप करी है स्पेसिफिक पार्टी के खिलाफ में, वो राय डेवलप करने में सिविल सोसाइटी का एक बहुत बड़ा रोल होता है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है। तो अब देखिए <clears throat> जब ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करो कि जिस प्रकार से ये पहला क्वेश्चन है, जैसे रेफरेंडम नहीं है, तो इसमें सबसे पहले देखिए आप, आपको रेफरेंडम की डेफिनेशन लिखनी है। कई बार ऐसा हो सकता है कि जो आर्टिकल है वो पूरा क्वेश्चन की डिमांड को ना पूरा करे, तो इसमें आपको अपनी नॉलेज लानी है क्वेश्चन के अंदर में, लेकिन डायमेंशन जरूर डालनी है सारी की सारी। सिर्फ आपको इस मेरा मैं उन लोगों को एड्रेस कर रहा हूँ जो वेबसाइट पर अपने आंसर्स देते हैं, <clears throat> काफ़ी अच्छे आंसर्स वो लिखते हैं वेबसाइट पे, लेकिन आप सिर्फ आर्टिकल पर डिपेंड मत रहिए। आर्टिकल तो सिर्फ एक रेफरेंस के लिए, आप अपनी नॉलेज लाइए, पहले बहुत सारे जो आर्टिकल्स डिस्कस किए हैं उनसे इंटरलिंक कीजिए, ऐसे आपकी आंसर लिखने की जो क्षमता है काफ़ी अच्छी हो जाएगी। हम शुरुआत भी करेंगे, थोड़ा-थोड़ा हम जो ये क्वेश्चंस देते हैं उसको डिस्कस करने की शुरुआत भी करेंगे। आगे अगला जो आर्टिकल है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। <clears throat> Article इस प्रकार से है, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर इमर्ज हो रहा है जिसमें कि इकोनॉमिक स्ट्रेंथ उसकी काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंस है। और इस कंटेक्स्ट में यह आप बताइए कि क्या इंडिया को वन रोड वन बेल्ट जो चाइना का प्रोजेक्ट है उसे ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि जैसा कि ऑलरेडी 65 कंट्रीज ने ये ज्वाइन कर लिया है और इंडिया लगातार आइसोलेट होता जा रहा है। <coughs> सॉरी, ये देखिए, ये है सी पी, सी पैक जिसे कहते हैं, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, और ये पूरी पिक्चर है वेस्ट एशिया की। यहाँ पे बहुत कुछ होने जा रहा है। देखिए जो 21वीं शताब्दी होगी यहाँ पे भी बहुत कुछ होगा, और जो साउथ चाइना सी है यहाँ पे भी बहुत कुछ होगा। तो दो ये लोकेशंस डिसाइड करेंगे कि पावर सेंटर्स कहाँ रहने वाले हैं।
तो देखिए ध्यान से सुनिएगा, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये, क्योंकि इसके पॉइंट्स को आप कहीं भी यूज कर सकते हो। देखिए कहते हैं कि एक, एक प्रकार से जो जियोपॉलिटिकल इकोनॉमी है, यानी पूरे काफ़ी सारे देशों के बीच में जो एक इकोनॉमिक वार कह सकते हो या फिर किस प्रकार से इकोनॉमी पॉलिटिक्स डिसाइड कर रही है वर्ल्ड की, उसमें एक तरह से टेक्टोनिक शिफ्ट देखने को मिल रहा है। जैसे कि और जिस प्रकार से इन्होंने रिस्पॉन्ड किया इस पूरे टेक्टोनिकल शिफ्ट के खिलाफ में, यूएस, चाइना और रशिया ने, यह यह देखना है कि इस पूरा आर्टिकल मतलब इसी चीज़ पर है ये अभी। और कहते हैं कि जो ये टेक्टोनिकल शिफ्ट हो रहा है, टेक्टोनिक प्लेट्स आपने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, उसी हिसाब से कह रहे हैं कि जो पॉलिटिक्स की प्लेट्स हैं वो काफ़ी इधर से उधर जा रही हैं, यानी काफ़ी चेंज हो रहा है। और इंडिया किस प्रकार से इस पूरा क्या वर्ल्ड व्यू रखता है इस पूरे चेंज पे, कहते हैं कि इंडिया ये कहते हैं कि बाद में कि इंडिया ने तो कहीं पूरे वर्ल्ड व्यू में कहीं अपने आप को देखता नहीं है और आइसोलेट हो रहा है। फिर ये कहते हैं हमारी इंपॉर्टेंस पहले काफ़ी ज़्यादा थी, सत्रह सौ सत्तावन से पहले आपने सुना भी होगा कि इंडिया को सोने की चिड़िया कहा जाता था, रिचेस्ट कंट्री था, टेक्सटाइल्स एक्सपोर्ट हमारा काफ़ी अच्छा था। फिर ब्रिटिशर आए, ब्रिटिशर ने जो प्लासी के युद्ध के बाद में और बक्सर का युद्ध भी हुआ बाद में सत्रह सौ चौंसठ में, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। इन्होंने क्या किया, उन्नीस सौ सत्रह सौ पैंसठ के आसपास दीवानी राइट्स ले लिए। दीवानी राइट्स होते हैं रेवेन्यू इकट्ठे करने के राइट्स। फिर एक तरह से इन्होंने लूट मचा दी और उसी लूट का फायदा ये हुआ कि ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, औद्योगिक क्रांति लास के अपने देश के अंदर में। और फिर आया कॉलोनाइजेशन, आप सबने देखा कि किस प्रकार से कॉलोनाइजेशन आया और इंडिया को बहुत नुकसान हुआ। फिर ये कहते हैं कि यहाँ तक भी ठीक था, 1950 में जो इंडिया था उस टाइम भी हमारा इंडिया चाइना से अमीर था, और अब देखिए आप, अब देखिए चाइना की जो इकोनॉमी है हमसे 5 गुना बड़ी है और चाइना की इकोनॉमी यूएस को भी पास कर देगी एज ए लार्जेस्ट इकोनॉमी कुछ ही समय में। ये कहते हैं कि अब हमें अगर यह कहा जाता है कि अगर हम हमारे यंग पोटेंशियल को और डिजिटल इंडिया को आगे ले जाने में कामयाब रहे तो एक समय ऐसा आएगा कि 2050 में हम चाइना को सरपास कर पाएंगे। लेकिन आखिरकार ये होगा कैसे, इस पोटेंशियल को कैसे हम रियलाइज करेंगे? फिर ये ग्लोबल ट्रेंड्स को रिकॉग्नाइज करने की बात कहते हैं। ये कहते हैं कि हम, हमने लुक ईस्ट पॉलिसी अपना रखी है जिसमें हम हमारे जो ईस्टर्न एरिया है, जैसे कि ये सारे साउथ ईस्ट एशिया, यहाँ पे हमने काफ़ी कुछ एंगेजमेंट बनाने की बात कही थी, उन्नीस सौ बानवे के अंदर चलाई थी। ये कहते हैं कि इसके नाम पे अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है, सिर्फ हमने वियतनाम के साथ में अपने रिलेशन थोड़े बहुत अच्छे किए हैं और उनको कोस्टल पेट्रोल्स दिए हैं। इवन वेस्ट एशिया में हमें काफ़ी कुछ करना चाहिए, काफ़ी हमारे जो डायस्पोरा वहाँ पे है वहाँ भी हम कुछ नहीं कर रहे हैं। वहाँ ये कहते हैं हमारी इन्वेस्टमेंट सिर्फ 500 मिलियन है, और जबकि चाइना की अकेले की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर 46 बिलियन है सीपैक में। और ये कहते हैं कि अफगानिस्तान में हमने काफ़ी कुछ इन्वेस्ट किया है, फिर भी वहाँ पे जब भी अफगानिस्तान के फ्यूचर को डिसाइड करने की बात आती है, हमारा वहाँ पे हम कहीं भी जो अफगानिस्तान की पिक्चर में नहीं दिखते। फिर ये कहते हैं कि देखिए अकेला भूटान ही एक ऐसा देश है जहाँ हमारी थोड़ी बहुत चलती है और जहाँ हमारा थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस है।
कहने का मतलब ये है कि इंडिया लगातार आइसोलेट होता जा रहा है और चाइना का जो वन रोड वन बेल्ट का प्रोजेक्ट है, सीपैक जो है, उसमें अब रसिया ने भी कहा है कि हम भी उसमें शामिल होना चाहते हैं और जो दूसरे सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं वो भी कहते हैं कि देखिए हमें वार्म वाटर पोर्ट की आवश्यकता है। वार्म वाटर का इनका मतलब है ग्वादार पोर्ट, क्योंकि सीपैक जो है वो तो यहाँ से आएगा ना, ग्वादार पोर्ट से जोड़ेगा वो चाइना के जिंगजियांग रीजन से। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है ग्वादार पोर्ट और ये है चाइना का रीजन। ये सारे हैं साउथ एशियन जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, तो वो भी यहाँ से इस कॉरिडोर के तहत में जो ये ग्वादार पोर्ट है इससे जुड़ना चाहते हैं। तो एक तरह से सभी देशों की सहमति देखने को मिल रही है आसपास के जो पड़ोसी देश हैं ग्वादार पोर्ट के प्रति और सीपैक के प्रति। फिर ये कहते हैं कि दो तिहाई जो ग्लोबल वेल्थ है वो एशिया की, वो तो एशिया में ही केंद्रित होने जा रही है आने वाले समय में। और, और फिर ये कहते हैं कि can we achieve our potential, क्या हम अपना पोटेंशियल अचीव कर सकते हैं बिना एशिया की मार्केट्स में इंटीग्रेट हुए बिना। मतलब हमें अपना पोटेंशियल रियलाइज करने के लिए अपना जो एशिया की मार्केट में हमें इंटीग्रेट करना ही होगा। नीति आयोग के पास में ऐसी कोई भी स्ट्रेटजी है नहीं जिससे जो हमारी इकोनॉमी है उसको ये 10 ट्रिलियन की इकोनॉमी बना सके 2032 से पहले। और एक तरह से हमारा कोई नेशनल पर्सपेक्टिव भी नहीं है जिस तरह से अनिश्चितताएँ उभर कर आ रही हैं वर्ल्ड के अंदर में और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर उभर कर आ रहा है। तो स्ट्रेस किस बात पर है? ये कहते हैं देखिए हमारा स्ट्रेस जो है वो सिर्फ मिलिट्री बैलेंस पे है। हम बात करते हैं सिर्फ एनएसजी की, हम बात करते हैं सिर्फ टेररिज्म की, हम बात करते हैं सिर्फ मसद अजूर की, जबकि हमारा जो स्ट्रेस होना चाहिए वो इकोनॉमी पे ज़्यादा होना चाहिए। और हमें सिर्फ पाकिस्तान सेंट्रिक जो हमारी पॉलिसी है उससे हट के इकोनॉमी की तरफ ज़्यादा सोचना चाहिए और अपनी इकोनॉमी को आगे ले जाने के बारे में ज़्यादा सोचना चाहिए। कहते, ये कहते हैं कि आगे <clears throat> sorry 1950 के बाद में जो 1950 के बाद का जो वर्ल्ड ऑर्डर था उसमें यूएस का बहुत बड़ा रोल था और जो ग्लोबल ट्रेड होता था वो एक तरह से होता था डिस्प्यूट सेटलमेंट से, यानी डब्ल्यूटीओ से पहले जो गैट था, जी ए डबल टी, ये डब्ल्यूटीओ से पहले ये ऑर्गेनाइजेशन थी जो डिस्प्यूट डिसाइड करती थी। फिर ये कहते हैं कि देखिए सिक्योरिटी सिस्टम था उस टाइम में 1950 के बाद में अलायंसेस पे डिपेंड करता था, जैसे दो अलायंस थे, एक यूएस का एक यूएसएसआर का, और यूनाइटेड नेशंस वो भी डिवाइडेड था डोनर्स और रिसिपेंट्स के बीच में, यानी एक तरफ डेवलप्ड कंट्रीज एक तरफ डेवलपिंग जो रिसिपेंट्स थे। बाद में अब देखिए कहते हैं कि चाइना का रीइमर्जेंस हुआ और जिसने यूएस की एबिलिटी को कम कर दिया। ओबामा भी फेल हो गए चाइ-, इसके चाइना के इमरजेंस को काउंटर करने में। चाइना ने, इसने यूएस ने सोचा तो था कि टीटीपी हम बनाएँगे और इससे चाइना के इमरजेंस को काउंटर करेंगे, जबकि टीटीपी को तो ट्रंप ने ही रिजेक्ट कर दिया। तो एक प्रकार से ये चाइना को साउथ चाइना सी में भी नहीं रोक पाए और चाइना को नहीं रोक पाए यूएस वाले एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक बनाने में भी, वो भी इन्होंने मना लिया। काफ़ी कुछ कहा यूएस ने यूरोपियन कंट्रीज़ को कि आप जो एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक है उसमें मत शामिल होइए, फिर भी वो यूरोपियन कंट्रीज़ यूएस की सलाह को दरकिनार करते हुए एआईआईबी में शामिल हुए।
अब क्या देखिए, डोनाल्ड ट्रंप का इलेक्शन जो रिटोरिक था उससे तो यह काफ़ी कुछ उन्होंने कहा कि फिर भी जो ट्रेड वार है चाइना और यूएस के बीच में उसकी संभावना कम ही है। फिर ये कहते हैं कि देखिए चाइना की जो मैन्युफैक्चरिंग है वो काफ़ी अब स्लो कर रही है और जो उनकी लेबर का जो उनके पास में एडवांटेज था वो भी एक प्रकार से अब जा रहा है, क्योंकि वो उनकी जो लेबर है, उनकी जो जनसंख्या काफ़ी एजिंग है। और अब जो आने वाले टाइम में ग्लोबल इकोनॉमी में डिजिटल फ्लोज का रोल काफ़ी ज़्यादा है और जिसके पास में डिजिटल टेक्नोलॉजी अच्छी है वही ज़्यादा पैसे कमाएगा, जबकि पहले वाले टाइम में गुड्स एंड सर्विसेज का ज़्यादा रोल होता था मैन्युफैक्चरिंग का। तो आज ये डिजिटल रोल पर बल दे रहे हैं। यूएस, रशिया और चाइना के पास में स्ट्रेंथ है अपने अपने सेक्टर में, इंडिविजुअल सेक्टर्स में, जैसे कि रशिया के पास में एनर्जी है, यूएस के पास में टेक्नोलॉजी है और चाइना के पास में मैन्युफैक्चरिंग है। तो ये संभावना व्यक्त कर रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है कि कल को इन तीनों के देशों के बीच में रिलेशन अच्छे भी हो जाएं। अच्छे का मतलब, अच्छे का मतलब ऐसा अच्छा नहीं, मतलब लड़ाई ना हो, इस प्रकार की बात है। और चाइना, चाइना ये कह रहे हैं कि देखिए ग्लोबल रूल्स को चेंज कर रहा है। क्यों? क्योंकि one road one bolt one belt का प्रोजेक्ट इन्होंने चलाया है और सारे देश जो आसपास के देश हैं वो इसकी तरफ आकर्षित हो रहे हैं। इसमें ये इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे, नए इंस्टीट्यूशंस ये क्रिएट कर रहा है एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक के तौर पर, और यानी पूरे जो ग्लोबल का एक तरह से स्ट्रक्चर है, इंस्टीट्यूशंस का स्ट्रक्चर मान लीजिए, बैंक्स जैसे वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड बैंक के खिलाफ में आया एआईबी, इस तरह से जो चाइना है वो स्ट्रक्चर चेंज कर रहा है जिस प्रकार से रूल्स डिसाइड होते हैं हमारे वर्ल्ड के अंदर में। और हमारा इंडिया एक ऐसा देश है आसपास के देशों में जिसने कॉन्टिनेंटल एशिया के, के बात कर रहे हैं, जिसने वन रोड वन बेल्ट को सपोर्ट नहीं किया है और पैंसठ कंट्री अभी तक इसको सपोर्ट कर चुके हैं। फिर ये कहते हैं कि देखिए three quarters of non energy resource, अगर देखिए ये बात कहते हैं कि जो ये वन रोड वन बेल्ट है वो three quarters of non energy resource है इसमें, और फोर ट्रिलियन डॉलर्स की इसमें इन्वेस्टमेंट है, और उसके बाद में ये दो तिहाई ग्लोबल जनसंख्या और दो तिहाई जीडीपी को कवर करता है, इस तरह की बात ये कहते हैं। चाइना हमारा राइवल है या चाइना हमारा पार्टनर है? ये कह रहे हैं कि देखिए ट्रंप जो है वो भी मूव कर रहे हैं अब मिलिट्री अलायंसेस से। ध्यान दीजिएगा, ध्यान देने वाली बात है, ट्रंप भी दूर जा सकते हैं मिलिट्री अलायंसेस जैसे कि नाटो से, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि ट्रंप मिलिट्री से दूर जा रहे हैं, इसका मतलब यह कि ट्रंप जो अपनी जो मिलिट्री है उसको ऊपर करेंगे और टेक्नोलॉजिकल लीडरशिप इस्टेब्लिश करेंगे ट्रंप, ऐसा उनके इलेक्शन कैंपेन से पता लगता है। वो यूएन की भी बात करते हैं, वो कहते हैं कि यूएन तो एक सिर्फ टैक्स सोप है और कुछ नहीं है, इसमें कुछ होता नहीं है। और इससे होगा क्या, आखिरकार देखिए ऐसी संभावना उभर सकती है कि यूएस चाइना की सुपीरियरिटी मान ले एशिया के अंदर में और यूएस रशिया की सुपीरियरिटी, इनकी जो है प्रभुत्ता और डोमिनेंस मान ले यूरोप के अंदर और वेस्ट एशिया के अंदर में। तो इससे जो नाटो है, जिसकी बार बार रशिया शिकायत करते हैं कि नाटो की जरूरत ही क्या है, अब कोल्ड वार थोड़ा ना चल रहा है, आप नाटो के थ्रू हमें नुकसान पहुंचाना जा, जा, चाहते हैं, तो इससे नाटो की जो जरूरत है वही खत्म हो जाएगी। तो इन तीनों के बीच में कुछ इस तरह का अनकन्वेंशन या फिर कन्वेंशन उभर सकती है कि यूएस चाइना को कहेगा कि आप एशिया के अंदर आपकी मर्जी चलेगी, रशिया को कहेगा कि वहाँ वेस्ट एशिया और यूरेशिया के अंदर आपकी मर्जी चलेगी।
क्योंकि देखिए ये कहते हैं इन तीनों देशों को, जैसे यूएस, रशिया और चाइना को, इन तीनों देशों को एक ही चीज़ से खतरा है, वो है टेररिज्म। और जिसका सेफ हेवंस प्रोवाइड करता है पाकिस्तान। पाकिस्तान अपने यहाँ टेररिस्ट को शरण देता है और इन तीनों देशों को टेररिज्म से खतरा है। जैसे चाइना के जिनजियांग रीजन में रेडिकल मुस्लिम्स हैं और रशिया में चेचन्या है और यूएस को भी टेररिज्म से खतरा है, जिस प्रकार से ओसामा बिन लादेन वहाँ पकड़े गए थे। फिर ये कहते हैं कि देखिए जो यूएस है वो डबल गेम खेलता है, वो जैसे इंडिया को भी वो सपोर्ट प्रोवाइड करता है, जैसे अब यूएस है, आ, हम तो देखिए पहले तो हमारा, हमको कहा जाता था कि हम स्विंग स्टेट हैं। स्विंग स्टेट कैसे? हम ब्रिक्स में भी खेलते हैं, ब्रिक्स में जब हम मीटिंग अटेंड करते हैं तो यूएस की बुराई करते हैं, जब यूएस के साथ में होते हैं तो चाइना की बुराई करते हैं। लेकिन अब हमें स्विंग स्टेट नहीं कहा जाता, क्योंकि हमने एक तरह से अपना जो आगे का पाथ है वो डिसाइड कर लिया है। हमने लिमोआ साइन किया यूएस के साथ में, इसका मतलब साफ साफ यह है कि हमारे जो रिलेशन है अब यूएस के कैंप में हमें माना जाना लगा है। फिर ये कहते हैं कि देखिए यूएस जो है उस पर रिलाई नहीं किया जा सकता। एक तरफ तो यूएस हमारा जो मेजर डिफेंस पार्टनर है, दूसरी तरफ ये पाकिस्तान को एक बिलियन डॉलर की मिलिट्री असिस्टेंस भी देते हैं, हालांकि वो कंडीशनल है, वो देते हैं हक्कानी नेटवर्क को ख़त्म करने के लिए जो कि अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी पैदा करता है। और अमेरिका इस बात पर भी चुप है कि किस प्रकार से पाकिस्तान जो है शरण देता है आतंकवादियों को, उन आतंकवादियों को जो हमारे देश के अंदर में अटैक करते हैं। यूएस इस बात पर भी चुप है। तो यूएस एक तरह से डबल गेम खेलता है। वे फॉरवर्ड क्या है? देखिए ट्रंप जो है उनका जो पॉलिसी जो शिफ्ट है देखने को मिल सकता है चाइना पे, यानी जो ट्रेड इश्यूज हैं, लेकिन कुछ एक इस तरह से एक तरह से जो है ड्रास्टिकली चेंज कुछ नहीं आएगा। तो इंपॉर्टेंट लेसन हमारे लिए है क्या? हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेसन यो है जो हमने सी राजा मोहन के आर्टिकल में भी डिस्कस करे थे, परसों के आर्टिकल में जो था, ट्यूसडे को आर्टिकल सी राजा मोहन का था, कि जीडीपी आज के टाइम में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि एनएसजी, ना कि मसूद अजहर, ना कि कोल्ड वार के जो मिलिट्री लॉजिक जिस पे आज भी हमारे जो दिमाग में रहते हैं। और फिर ये कहते हैं कि देखिए हमें अपनी प्रॉब्लम्स को सोल्व करना चाहिए एज सुन एज पॉसिबल, और जब हम हमारी जो इकोनॉमी है पाँच ट्रिलियन डॉलर्स की हो जाएगी तब हम इन सब इश्यूज़ को सुलझा लेंगे, तब हमारे पास लीवरेज भी होगा, बाकी के कंट्रीज हमारी बात सुनेंगे भी सही। तो पहले कम से कम हमें को, अपनी इकोनॉमी को पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी तो बनाना चाहिए, पहले अपनी इकोनॉमी तो अच्छी करो, तभी तो लोग हमारी बात सुनेंगे। और जो चाइना का नेशनल गोल है, चाइना अब 2020 तक अपनी जीडीपी को 2010 से डबल करना चाहते हैं और उसमें ये वन रोड वन बेल्ट को एक अहम किरदार के तौर पर देख रहे हैं। चाइना है वो इस बात पर भी कीन है, बहुत ज़्यादा इंटेंट है, चाइना चाहता है कि हम भी, इंडिया भी वन रोड वन बेल्ट को ज्वाइन करें। और मोदी और जो जी जिनपिंग की जॉइंट स्टेटमेंट थी मई 2015 में, उन्होंने इस बात को कहा था कि इंडिया और चाइना दो मेजर पोल्स हैं ग्लोबल आर्किटेक्चर्स में, और ये दोनों एक साथ आ सकते हैं वन रोड वन बेल्ट में भी, और जब ये दोनों एक साथ आएंगे तो डिजिटल सस्टेनेबल एशिया की शुरुआत होगी। तो ये पूरा आर्टिकल था, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। डायरेक्ट क्वेश्चन ना भी आए तो भी देखिए इसके पॉइंट्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं।
अगले आर्टिकल की यूटिलिटी क्या है? देखिए, इस तरह क्वेश्चन आ सकता है कि चंपारण मूवमेंट गांधी जी के द्वारा जो चलाई गई थी not only brought the lasting reforms but also manage to do without alienating the opposition मतलब उन्होंने मूवमेंट भी चला ली, अपने काम भी कर दिया, लेकिन अपोजिशन को नाराज़ भी नहीं किया। तो जल्दी से करते हैं, वैसे तो आपने ये स्पेक्ट्रम में पढ़ा ही होगा और नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, अभी रिवाइज कर लेते हैं। ये कहते हैं कि देखिए 2016 का जो साल था काफ़ी डिवाइसिवनेस था, डिस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स देखने को मिली, जैसे शुरुआत हुई थी 2016 की, वो कन्हैया जो जेएनयू का सारा इशू हुआ था और ख़त्म हुआ वो भी मॉनेटरी पॉलिसी के हिसाब से हुआ, किस प्रकार से मॉनेटरी पॉलिसी पर पूरा देश डिवाइडेड है। और ये कहते हैं कि जो ये वर्ड्स हैं एंटी नेशनल, करप्ट, डिस्पोटिक, फासिस्ट और अनपेट्रियोटिक, ये सब आजकल काफ़ी आम यूज किए जाने लगे हैं। और टेंडेंसी यह रहती है कि लोग आजकल क्या करते हैं, अपनी मोमबत्ती जलाने के लिए, एक इसको ऐसे में यूज कर सकते हो आप, अपनी मोमबत्ती जलाने के लिए लोग दूसरे का घर जला देते हैं। इस प्रकार की टेंडेंसी आज के टाइम में देखने को मिल रही है। और एक तरह से देखिए, कहते हैं कि जो लोग चेंज लाना चाहते हैं वो सोचते हैं कि चेंज सिर्फ लाया जा सकता है मिलिटेंट तरीके से और शांतिपूर्वक ढंग से चेंज नहीं लाया जा सकता। फिर ये आर्टिकल लिखने वाले इस बात से इनकार करते हैं, कहते हैं कि देखिए 100 साल पहले एक और आदमी था जिसने चेंज लाया और मिलिटेंट तरीके से उन्होंने चेंज नहीं लाया, दू-, दूसरे तरीकों से इन्होंने चेंज लाया। गांधी जी की वो बात कर रहे थे। चंपारण की ये बात करते हैं किस प्रकार से गांधी जी ने चंपारण मूवमेंट चलाई और चेंज वो लाए। तो ये कहते हैं कि देखिए जब गांधी जी आए थे उससे पहले से चंपारण में काफ़ी ऑपरेशन और एक्सप्लोटेशन हो रहा था इंडिगो प्ला-, प्लांटर्स का वहाँ पे, क्योंकि देखिए इंडिगो प्लांटर्स का नहीं मतलब पीजेंट्स का वहाँ पे जो इंडिगो प्ल-, जो प्लांटेशन ओनर्स थे वो क्या करते थे, देखिए इंडिगो की काफ़ी डिमांड थी यूरोप के अंदर में, तो वो फोर्स करते थे हमारे देश में चंपारण के अंदर में पीजेंट्स को कि आप इंडिगो ही उगाइए, और उनकी ज़मीनें हड़प लेते थे, काफ़ी कम उनको, अ, रेंट देते थे या फिर जो काफ़ी कम कमाई उनकी होती थी, उनको, अ, उनका अपहरण कर लेना, तंग करना, एक्सप्लोइटेशन करना, ये सब चीज़ें चल रही थी। तो एक तरह से लोग वहाँ पे चाहते थे कि आप हमें फोर्स मत करें इंडिगो के लिए, और काफ़ी लंबे समय से ये मूवमेंट चल रही थी। तो गांधी जी ने क्या योगदान इसमें निभाया? देखिए हमारी जो नेशनल मिथोलॉजी है जो हम बुक्स में पढ़ते हैं वो इस बात में पढ़ते हैं कि जो गांधी जी की चंपारण मूवमेंट थी एक तरह से आउटराइट रिवोल्ट था ब्रिटिशर्स के खिलाफ में। ये कहते हैं ऐसा कुछ भी नहीं था और चंपारण एक मूवमेंट थी ही नहीं, और ना ही एक, एक तरह से ये ऑर्गेनाइज्ड प्रोटेस्ट मार्चेस कुछ हुआ इसमें। फिर भी, अ, ये, ये एक ओपन रिवेलियन नहीं थी, एक तरह से गांधी जी ने एक तरह से ये पॉलिटिकल परसुएशन था, गांधी जी ने मना लिया पॉलिटिकल अथॉरिटीज़ को वहाँ पे अपने ही तरीके से। किस प्रकार से, ये देखिए, ये कहते हैं कि रिलेशन काफ़ी ख़राब थे इन सब के बीच में, गवर्नमेंट, ब्रिटिश प्लांटर्स और पीजेंट्स, और ओप्रेसिव सिस्टम था। और गांधी जी आने से पहले काफ़ी समय से चल रहा था। गांधी जी सत्ता, गांधी जी सत्ता नहीं, सॉरी, गांधी जी आए पिक्चर में 1917 में, और फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने वहाँ पे विजिट किया, पहले विजिट किया कुछ आंदोलन चलाने के लिए नहीं, बस ऐसे ही कंडीशंस देखने के लिए। तो वहाँ के लोकल ऑफिशियल्स डर गए, वो गांधी जी को किसी ना किसी बात पर गिरफ्तार करना चाहते थे और एक्शन लेना चाहते थे, लेकिन गांधी जी ने उनको मौका ही नहीं दिया। गांधी जी उनके बहकावे में नहीं आए और उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक तरह से क्या, जब भी वो वहाँ पे रहे, जितना भी टाइम वो वहाँ पे रहे, उन्होंने कानून को फॉलो किया।
जैसे कि वो जहाँ भी जाते थे पहले अथॉरिटी, लोकल अथॉरिटीज़ को चंपारण के अंदर में इन्फॉर्म कर देते थे कि मैं यहाँ जा रहा हूँ, और जो भी एडवाइस मिलती थी गवर्नमेंट की तरफ से, जो भी कंडीशंस होती थी वो उनको फॉलो करते थे। गांधी जी ने और भी देखिए एक प्रकार से इवन जो प्लांटेशन ओनर्स हैं उनको भी गांधी जी कहते थे कि आप हमारे साथ चलिए, मैं जा रहा हूँ पीजेंट्स की प्रॉब्लम को सुनने के लिए, अच्छा होगा आप भी हमारे साथ में आए। तो इस तरह की जो पॉलिसीज, इस तरह की जो एजेंडा गांधी जी अपनाते थे। इसके अलावा उन्होंने एक बार डीएम को भी कहा कि जो पुलिस वाले आपने मेरे पीछे छोड़ रखे हैं उनसे कहिए कि वो भी हमारे साथ आएँ, वो भी जाने कि किस प्रकार की जो समस्याएँ पीजेंट्स को आ रही हैं वो भी हमारा सहयोग करें। तो एक तरह से गांधी जी ने एक अच्छी रैपो क्रिएट कर ली थी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ में भी और प्लांटेशन जो ओनर्स हैं उनके साथ में भी। हालांकि वो इंटरेस्ट इन सबके एक दूसरे के खिलाफ थे। और एक तरफ तो गांधी जी ये सब कर रहे थे, दूसरी तरफ वो एक अलग ही रणनीति खेल रहे थे। वो तैयार कर रहे थे, पब्लिक फ्रस्ट्रेशन को आगे ला रहे थे, और उन्होंने ऐसा करते करते जो पीजेंट्स के एक्सपीरियंस थे उन सबको डॉक्यूमेंटाइज कर लिया और इससे एक तरह के सबूत पैदा किए और ये सबूत पेश किए गवर्नमेंट के सामने कि किस प्रकार की दिक्कतें हैं जो पीजेंट्स को हो रही हैं। और उसी का ये नतीजा था कि जो लोकल लीडर्स थे उन्होंने भी एजिटेट करना स्टार्ट किया। तो और एक तरह से देखिए माहौल इतना ज़्यादा वहाँ पे गर्मा गया था उस समय में कि जो अफवाहें हैं वो बहुत फैलने लगी थी कि सरकार अब बंद करने ही वाली है। इस तरह की अफवाहें, अफवाहों ने सरकार की कमर तोड़ के रख दी और जो प्लांटेशन ओनर्स थे उनकी भी कमर तोड़ के रख दी। फिर आगे आता है कि देखिए जो प्लांटे, जो प्लांटर्स हैं और ये भी देखिए इरिटेट हो जाते थे क्योंकि गांधी जी तो पब्लिसिटी करते थे कि ये गलत हो रहा है और ये कहते थे कि ये तो एक तरफा पब्लिसिटी है, हमारी बात आप नहीं सुन रहे हैं। तो प्लांटर्स ने क्या किया, उन्होंने गवर्नमेंट से मांग की कि आप एक गवर्नमेंट इंक्वायरी करवाइए कि कौन सही कौन गलत है। हालांकि गवर्नमेंट ने ये नहीं माना, फिर भी वो प्रेशर में आके आखिरकार गवर्नमेंट मान गई और उन्होंने एक, एक कमीशन की स्थापना की जो ये डिसाइड करेगा कि आखिर क्या गलत या क्या सही हो रहा है। और देखिए जून में ये कमीशन को गठित किया गया था और गांधी जी भी उसमें एक रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर शामिल हुए। तो अपॉइंटमेंट ऑफ कमीशन वो सिर्फ एक आधी जीत थी। उसके बाद में भी देखिए जब कमीशन की डेलिब्रेशंस हुई, उस कमीशन ने एक तरह से प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जहां पे वो नेगोशिएट कर सकते थे प्लांटर्स के साथ में, और जो थोर्नी इश्यूज थे यानी जिन इश्यूज पर विवाद था उन पर एक राय बनाने की कोशिश कर सकते थे उस कमीशन के प्लेटफॉर्म पर। और <clears throat> और देखिए यही एक बात था कि प्लांटर्स को भी एक सेफ, फेस सेविंग का मौका मिला, उनको अपनी शक्ल बचाने का मौका मिला। कैसे? क्योंकि उनको एक तरह से रिकमेंडेशन का, रिकमेंडेशन का प्रावधान मिला वहां पे कि किस प्रकार से, अ, रिकमेंडेशन कह रहा हूँ, कंपनसेशन का, कंपनसेशन की बात कही गई तो कंपनसेशन के मुद्दे पर वो आधे प्लांटर्स थे वो डिवाइडेड हो गए। कुछ प्लांटर्स ने कहा कि हमें कंपनसेशन चाहिए, कुछ ने कहा नहीं चाहिए, तो वो आपस में ही वो लड़ने लगे। तो इसका फायदा पीजेंट्स को हुआ। आखिरकार देखिए उनका केस कमज़ोर हो गया और जो आखिरकार पीजेंट्स के पक्ष में वो पॉलिसीज आई, इस प्रकार की बात कह रहे हैं।
बस ये इतना ही था आर्टिकल। आगे जो आर्टिकल है देखिए मिंट का आर्टिकल है। मिंट इकोनॉमिक्स की तरह एक न्यूज़पेपर है, काफ़ी अच्छे आर्टिकल्स मिंट के आते हैं, तो हम जब भी हमें टाइम मिलेगा तो मिंट के आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। यूटिलिटी क्या है? <clears throat> For increasing the tax base, अगर गवर्नमेंट को टैक्स बेस बढ़ाना है या फिर टैक्स रेवेन्यू बढ़ाना है तो एक तरह से अर्जेंट नीड है कि गवर्नमेंट टैक्स रिफॉर्म्स लाएं। तो आप क्या सोचते हैं कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट टैक्स रिफॉर्म्स हैं जो गवर्नमेंट को लाने चाहिए जिससे कि tax to GDP ratio improve होगी? अब जो, अब देखिए ये आर्टिकल है, इसमें हम काफ़ी सारे पॉइंट्स लिख सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा कैसे। और जबकि आर्टिकल्स में इतने अच्छे पॉइंट नहीं हैं, लेकिन आपको अपने पुराने जब आप आंसर लिखते हो तो आप इंटरलिंक कीजिए कि पहले भी हमने कौन-कौन से आर्टिकल्स डिस्कस किए थे, कहां से कौन से पॉइंट याद आ रहे हैं, तभी तो हमारी रिवीजन होगी। टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन <clears throat> देखिए कहते हैं कि आर्टिकल में दो महीने पहले हमने नोटबंदी इंप्लीमेंट करी, उसके अपने फायदे अपने नुकसान है। फायदे क्या हैं? फायदे तो ये है कि अरुण जेटली ने कहा कि टैक्स जो रेवेन्यू है वो बढ़ रहा है। नुकसान क्या है? जो ऑटो सेक्टर है, जैसे हमने कहा कि कारों की जो सेल है वो घट गई है, और यह तो आने वाले टाइम में ही पता लगेगा कि इसका फायदा होगा या नुकसान लगेगा, नुकसान होगा। गवर्नमेंट का मकसद था ब्लैक मनी को खत्म करना, लेकिन मीडिया जिस प्रकार की रिपोर्ट जारी कर रही है उससे यह पता लगता है कि जो ब्लैक मनी खत्म नहीं की जा सकी और सारा का सारा पैसा जो सर्कुलेशन में था वो वापस आ गया है। सारे का सारा मतलब सारा नहीं, काफ़ी हद तक वापस आ गया है। और उसके बाद में, उसके बाद में इस बात पर अरुण जेटली ने टिप्पणी करी कि जो पैसा लोगों ने बैंकों में जमा कराया इसका मतलब यह नहीं कि वो वाइट मनी है, उस पर भी जांच होगी। तो देखिए जांच होगी तो जो टैक्स अथॉरिटीज़ हैं, यानी जो आईआरएस हैं, हमारे यूपीएससी में जो आईआरएस बनते हैं दो तरह से बनते हैं, हमने पहले डिस्कस किया था, एक सीबीडीटी एक सीबीसी। ये कहते हैं कि देखिए इनका टैक्स अथॉरिटीज़ का जो काम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और सारी एक्सरसाइज को ध्यान से करना पड़ेगा, क्योंकि जो ऑनेस्ट टैक्स पेयर्स हैं, जो ईमानदार लोग अपना कर भरते हैं, उन पर आंच नहीं आनी चाहिए। और एक तरह से क्या इनकी जो कैपेबिलिटी है वो बढ़ाने की आवश्यकता है, जो टैक्स अथॉरिटीज़ है, और इनका इंफ्रास्ट्रक्चर भी बढ़ाने की आवश्यकता है। ये कहते हैं कि सिर्फ दो, टू पॉइंट फोर मिलियन पीपल, सिर्फ यानी टू पॉइंट फोर मिलियन पीपल सिर्फ यह दिखाते हैं कि हमारी इनकम दस लाख से ज़्यादा है, और जबकि जो एक्चुअल संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा है। हमारी नेशनल इनकम जो करंट ईयर में है वो वन थर्टी थ्री ट्रिलियन है, और लार्ज स्केल टैक्स इवेजन होता है और सिस्टम इसको चेक करने में सफल अभी तक नहीं हो पाया है। और एक तरह से गवर्नमेंट यह चाहती है कि जो हमारा टैक्स बेस है उसको ब्रॉडन किया जाना चाहिए। ये कहते हैं कि देखिए अगर आप बिना टैक्स इवेजन को रोके अगर अपना टैक्स बेस बढ़ाओगे तो ये या तो वही बात हुई कि आप एक ऐसी बाल्टी में पानी भरने की कोशिश कर रहे हो जिसका पानी एक सुराख के जरिए लीक हो रहा है, तो पानी कभी कभी भरा ही नहीं जा सकेगा क्योंकि वो तो लीक होता रहेगा। फिर ये बात करते हैं कि एक तरह से बिग बिग जो डेटा है उसका एनालिसिस होना चाहिए कि कंजम कंजम्पशन पैटर्न। अब देखिए जो ओडी कार्स लोग खरीदते हैं तो एक तरह से गवर्नमेंट अगर लिस्ट निकलवा ले कि किन किन लोगों ने बीएमडब्ल्यू खरीदी, ओडी कार खरीदी, तो देखें कि वो लोग टैक्स भर रहे हैं कि नहीं भर रहे हैं, तो इस तरह का डेटा का यूज कर सकते हैं। और गवर्नमेंट को लास्ट जो रेगुलेशन है उसको भी स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, और अंडर रिपोर्टिंग जो होती है रियल एस्टेट के अंदर में उसको भी दूर करना पड़ेगा। पॉलिटिकल फाइनेंस जिस प्रकार से पॉलिटिक्स में चंदे की राजनीति चलती है उसको भी दूर करना पड़ेगा, और स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग सिग्नल भेजना पड़ेगा कि पब्लिक में कि गवर्नमेंट सीरियस है और किस तरफ हवा बह रही है।
फर्दर टैक्स स्ट्रक्चर को भी सिंप्लीफाई करना पड़ेगा ताकि लोग और टैक्स रेट्स को कम भी करें ताकि लोग टैक्स दे सकें। अब तो देखिए इसमें कुछ आपको पॉइंट्स मिले हैं। अब इसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स क्या लिख सकते हैं, अब इसमें ये आप, आप सारे काफ़ी सारे पॉइंट्स इसमें वो लिख सकते हैं कि किस प्रकार हमने पहले के आर्टिकल्स में डिस्कस किया था कि किस प्रकार से लेजिटिमेसी की आवश्यकता है, कि जनता को लगना चाहिए कि उनका पैसा सही देश की डेवलपमेंट में यूज हो रहा है, और दूसरा जीएसटी, ये सारे पॉइंट जो हमने पहले डिस्कस कर रखे हैं वो भी इसमें डाल दीजिए आप, सिर्फ आर्टिकल तक सीमित मत रहिए। तो ये सिर्फ एग्जाम्पल था। आगे देखिए थोड़ा सा एथिक्स डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। एथिक्स के आंसर हम स्टार्ट करने ही वाले हैं, थोड़ी सी बातें जो आपको ध्यान रखनी है क्वेश्चंस में जब भी एथिक्स की बात आए। सबसे पहले तो देखिए आप डेफिनेशन जरूर लिखिए जब भी एथिक्स का क्वेश्चन आता है, जहां भी डेफिनेशन बनती है। तो ये देखिए यहाँ पे अगर ये आता है how do the virtues of trustworthiness, तो सबसे पहले तो आप ये बताइए कि ट्रस्ट वर्दीनेस होता क्या है, और फोर्टिट्यूड की बात की है, एथिक्स का पेपर 2015 का क्वेश्चन है ये मेंस का, यूपीएससी का। फोर्टिट्यूड की बात बताइए, फोर्टिट्यूशन, फोर्टिट्यूड की डेफिनेशन लिखिए आप जहां भी, यानी जहां भी डेफिनेशन की जरूरत होती है वहां जरूर लिखिए एथिक्स में, और एग्जाम्पल्स के साथ में। एग्जाम्पल्स देखिए हमें तीन चार तरह के एग्जाम्पल्स हमें चाहिए। सिविल सर्वेंट्स के एग्जाम्पल हमें चाहिए कि किस प्रकार से फोर्टिट्यूड की आवश्यकता है और किस प्रकार से कोई भी वैल्यू आए उसकी आवश्यकता है सिविल सर्वेंट्स के लिए। फिर हमें पर्सनल एग्जाम्पल भी जितना हो सके हमें देने हैं, क्योंकि क्यों देने हैं, क्योंकि देखिए उन्हें एथिकल बंदे चाहिए, तो हम अपने एग्जाम्पल जितना ज़्यादा पर्सनल एग्जाम्पल देंगे, देखिए बिल्कुल झूठ नहीं बोलना, फैब्रिकेटेड तो बिल्कुल ही नहीं लिख, नहीं लिखना, सच लिखना है, और हो सके तो बिल्कुल नॉर्मल एग्जाम्पल्स लिखने हैं। नॉर्मल एग्जाम्पल्स जैसे, जैसे देखिए आपने चाय पी, चाय पी लेकिन आपने उनके पैसा देना आपने भूल गए और वापस आके आपने चाय के पैसे दे दिए, तो बिल्कुल एक नॉर्मल एग्जाम्पल है। एग्जामिनर इस बात को इस तरह से देखेगा कि हाँ quite normal, it's quite normal, I, I also do that, that kind of thing, क्योंकि सभी ने ये काम अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी किया होता है कि पैसे भूल जाना और वापस देना। तो इस तरह के नॉर्मल एग्जाम्पल आपको दिखने हैं, ना कि देखिए आप ऑनेस्टी का एग्जाम्पल देने के लिए काफ़ी कॉम्प्लेक्स लिख दो कि मेरे पास, अ, ऐसा हो गया था, एक लाख रुपए आ गए थे अकाउंट में, मैंने वापस बैंक को फ़ोन किया, इस तरह के एग्जाम्पल्स नहीं, झूठ मूठ नहीं लिखना, क्योंकि ये एथिक्स का पेपर काफ़ी सब्जेक्टिव पेपर है। पहले क्वेश्चन में ही वो समझ जाएगा एग्जामिनर ये झूठ बोलने की कोशिश कर रहा है, झूठ बोलने की कोशिश कर रहा है तो इसका मतलब आप एथिकल नहीं हो, काफी कम मार्क्स वो देगा। हमें एग्जाम्पल्स देने हैं करंट अफेयर से रिलेटेड, करंट अफेयर से जितना ज़्यादा हो सके हमें एग्जाम्पल देने हैं। और अ-, अ-, अगर फिर भी आपको एग्जाम्पल ना मिले तो आप देखिए जो महान लीडर्स हैं जैसे कि गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस, स्वामी विवेकानंद, इनकी ज़िंदगी से जुड़े आप एग्जाम्पल देने की कोशिश कीजिएगा। और आप देखिए ये एथिक्स एक ऐसी चीज़ है जिसको एक दिन में नहीं सीखा जा सकता, यानी ऐसा नहीं हो सकता कि आप जब पेपर आए नज़दीक आप एक महीने के अंदर एथिक्स कवर कर लो। एथिक्स थोड़ा थोड़ा करके डेली सीखा जा सकता है, तभी इसीलिए हमने एथिक्स की शुरुआत करी है। तो ये ऑनगोइंग प्रोसेस है, डेली हम एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे या फिर दो क्वेश्चन, जितना भी हमें टाइम मिलेगा, पर उसी के अकॉर्डिंग देखिए अब मुझे पता है कि आप आंसर नहीं लिखोगे, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस वहाँ भी चल रही है, OnlyIAS वेबसाइट पे कोई नहीं, वहाँ पे बहुत कम लोग आंसर लिखते हैं और जो लिखते हैं काफ़ी अच्छा वहाँ पे आंसर लिखते हैं। तो अच्छा होगा कि मैं ही आंसर डिस्कस कर लूँ और आप अपने हिसाब से अपने आइडियाज़ को डेवलप कर लें।
तो जाते जाते एक बार मैं फिर से कहूँगा कि जो मैंने आपको सुबह शुरू शुरू वीडियो के स्टार्टिंग में जो बात कही थी कि किस प्रकार से इनका चैनल सस्पेंड हो गया था, तो आपसे अनुरोध है कि आप दोनों चीज़ों में, या तो देखिए जो OnlyIAS की वेबसाइट है या फिर फेसबुक का पेज है, दोनों पेजों पे अपने आप को एसोसिएट कर लीजिए ताकि अपना भी चैनल सस्पेंड होता है तो हम एक दूसरे से मिल सकें। सो आज की Discussion में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.